अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे Boiled Eggs Sandwiches जो कि बहुत ही आसानी से बनेंगे, ना मेयोनीज़ यूज़ करेंगे और ना ही किसी तरह की चीज़, फिर भी आप देखेंगे ज़बरदस्त आपके सैंडविचेस बनेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इन सैंडविचेस को बनाने के लिए हमें दो उबले हुए अंडे लेने हैं और इनको ग्रेट कर लेना है। ग्रेटर आप अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से मोटा या फिर पतला इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पतले ग्रेटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इस तरह से अंडों को मैंने ग्रेट कर लिया है। तो ग्रेट किए हुए अंडों को अभी हम रख देते हैं एक साइड में। अब हम एक पैन लेंगे, एक टेबल स्पून butter इसमें गरम कर लेंगे। सॉल्टेड butter यूज़ कर रही हूँ मैं। और अब डालेंगे इसमें एक टेबल स्पून मैदा। और मैदे को हम लो फ्लेम पर डेढ़ से दो मिनट के लिए भून लेंगे। मैदे का रंग नहीं बदलना है, बस इसमें जो एक कच्चापन होता है बस उसको ख़त्म कर लेना है। तो डेढ़ से दो मिनट भून लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा मैदा भुन चुका है। अब हमें डालना है इसमें एक कप दूध। लेकिन आपको दूध डालने से पहले इस मैदे को थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। अगर आप गरम गरम मैदे के अंदर दूध डाल देंगे तो फिर जो दूध है उसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। तो दूध भी आपको नॉर्मल टेम्परेचर का ले लेना है और जो मैदा है वो थोड़ा सा ठंडा होना चाहिए, बहुत तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए। दूध आप कच्चा या फिर पक्का किसी भी तरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, रूम टेम्परेचर पर यूज़ कर सकते हैं या फिर ठंडा भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें दूध शामिल करेंगे, थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएंगे और इसको चलाते जाएंगे। गैस की फ्लेम को अभी मैंने ऑन नहीं किया है, पहले मैं सारा दूध इसमें डाल दूँगी, उसके बाद हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। अब हमें इसको लगातार चलाते हुए पकाना है। अब हमें गैस की फ्लेम ऑन कर देनी है और इसको पका लेना है। आप देखेंगे जैसे ही दूध में उबाल आने लगेगी, दूध गाढ़ा होने लगेगा, क्योंकि इसमें हमने मैदा शामिल किया हुआ है। तो हम इसको अच्छा गाढ़ा होने तक पकाएंगे, बहुत ज़्यादा पतली कंसिस्टेंसी का इसको हमें नहीं रखना है। तो थोड़ा सा गाढ़ी साइड पर इसको हमें पका लेना है। तो इस तरह आप देख सकते हैं मैदा जो है अच्छी तरह से पक चुका है और एक गाढ़ी कंसिस्टेंसी इसमें आ चुकी है। अब हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। वन बाय फोर टी स्पून लहसुन का पाउडर डाल देंगे इसमें, वन बाय फोर टी स्पून नमक डाल देंगे, वन बाय फोर टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और वन बाय फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। आपके पास गार्लिक का पाउडर नहीं है तो आप गार्लिक को ग्रेट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा कद्दूकश करके एक गार्लिक का क्लोव लीजिएगा और कद्दूकश करके इसमें डाल लीजिएगा। अच्छी तरह से इसको मिला देंगे। तो ये हमारा मिक्सचर रेडी है। अब हमें इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेना है, उसके बाद ही इसमें अंडे शामिल करने हैं। अगर आप गर्म मिक्सचर में अंडे शामिल कर देंगे तो फिर ये पतला सा हो जाएगा और हमें इसको पतला नहीं रखना है, गाढ़ा ही रखना है। तो इसको रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। आप चाहें तो मैदे के इस मिक्सचर में एक से दो चीज़ के क्यूब या फिर स्लाइसेस डाल सकते हैं। तो यहाँ पर अंडे के अंदर अब हमें ये मिक्सचर शामिल कर देना है। ये मिक्सचर थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, बहुत तेज़ गर्म नहीं है, और इसको अच्छी तरह से मिला देना है। और ये हमारी अंडे की स्टफिंग बनकर तैयार है और अब ये रेडी है स्लाइसेस पर अप्लाई करने के लिए। अगर आप अंडे के लवर हैं, यानी कि आपको अंडा पसंद है, तो ये सैंडविचेस आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। अब हमें ब्रेड के स्लाइसेस लेने हैं। वाइट ब्रेड मैं यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो ब्राउन भी यूज़ कर सकते हैं। किनारे काट लिए मैंने, आप चाहें तो किनारों के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। दो टेबल स्पून के करीब अंडे की स्टफिंग हमें इसमें स्प्रेड कर देनी है इवनली।
और अब हमें इसके ऊपर दूसरा स्लाइस रख देना है। आप चाहें तो इसको पैन में थोड़ा सा सेक भी सकते हैं, थोड़ा सा बटर के साथ, यानी कि ग्रिल भी कर सकते हैं, या फिर इसको आप एज अ कोल्ड सैंडविच भी सर्व कर सकते हैं, जैसा कि मैं कर रही हूँ। और बस अब हमें इसको नाइफ़ से कट कर लेना है। तो हल्के हल्के हाथों से इस तरह से इसको कट करेंगे, जिससे कि ये प्रेस ना हो, दबाना नहीं है इनको, हल्के हल्के जेंटल हाथों से काट लीजिएगा। और इस तरह से आपके एग सैंडविचेस बनकर तैयार हैं, जिसको बनाने के लिए हमने मेयोनीज़ या फिर चीज़ वगैरह यूज़ नहीं की है। बहुत ही मज़े के सैंडविचेस बनते हैं, घर पर रखे हुए सामान से बेहतरीन सैंडविचेस बनकर तैयार हो जाते हैं। बच्चों को लंच बॉक्स में भी आप ये दे सकते हैं। अगर लंच बॉक्स में दे रहे हैं तो फिर आप इसको क्लिंग शीट से रैप कर दीजिएगा, जिससे कि ये सिक्योर हो जाएंगे।
जितना मिक्सचर है इसमें छः ब्रेड के सैंडविचेस बनकर तैयार हो जाएंगे। तो ट्राई करें, फीडबैक्स मुझको ज़रूर दें। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।